गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सीएसएस में बॉक्स मॉडल के बारे में। किसी भी एलिमेंट के अंदर कंटेंट जो कि वो खुद होता है, फिर उसके बाद Margin, फिर उसके बाद बॉर्डर और Padding होती है। ये बॉर्डर, Margin और Padding कहाँ कहाँ होती है, यही बॉक्स मॉडल का कॉन्सेप्ट है सीएसएस में। इस वीडियो में हम लोग ये सारी की सारी चीजें समझेंगे और ये देखेंगे कि Margin, बॉर्डर, Padding ये सब चीजें सीएसएस में सेट किस तरह से की जाती है। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में। I am really very excited, let's roll the intro. So guys, मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और सबसे पहला काम जो मैं अभी यहाँ पर करूँगा, आप लोगों को ये Playlist दिखाऊंगा और आप लोग यहाँ पर स्टार पे क्लिक जो कि करते भी नहीं हो और यहाँ पर क्लिक करके एक्सेस भी नहीं करते हो, वो भी आप लोग नहीं करोगे, कर लो यार। यहाँ पर स्टार पर क्लिक और यहाँ पर क्लिक करके एक्सेस करो और Source Code भी मैंने आप लोगों के लिए डाला हुआ है, उसको भी एक्सेस करो, उसका भी आनंद मैं चाहता हूँ आप लोग उठाएँ, ठीक है। तो इसका आनंद उठाते हुए आप लोग क्या करें, जिस तरह से मैंने ये फोल्डर यहाँ पर बना लिया है और शिफ्ट राइट क्लिक करके अब मैं क्या करूँगा, इसको ओपन विद कोड कर दूँगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, और ये वी एस कोड में मेरा खुल जाएगा। अगर आप लोगों का ओपन विद कोड ऑप्शन नहीं आ रहा है ना, जो कि मुझे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारा ओपन विद कोड ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो आप लोगों के लिए एक सुझाव मेरे पास ये है कि आप क्या करें कि वी एस कोड को दोबारा से इंस्टॉल करें, उसके सेटअप को दोबारा से रन करें और देखें मैंने कौन-कौन से ऑप्शंस को चेक किया हुआ है। अब मैं आऊँगा वीडियो में और यहाँ पर index dot H T M L के नाम से एक फाइल बनाते हुए एक बॉयलर प्लेट टेम्पलेट रखूँगा और यहाँ पर मैं लिखूंगा C S S box model. C S S box model को लिखने के बाद मैं यहाँ पर एक स्टाइल टैग बनाऊंगा, जिसकी सहायता से मैं आप लोगों को, उप्स, ये मैंने कैसा स्टाइल टैग बना दिया, ज़्यादा फास्ट हो गया क्या गाइस? नहीं, फास्ट नहीं हुआ, ठीक है, चलेगा। तो यहाँ पर स्टाइल टैग बनाते हुए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर स्टाइल्स डालूंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि बॉक्स मॉडल सीएसएस में किस तरह से काम करता है। तो देखो, सबसे पहले सीएसएस में बॉक्स मॉडल का कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं कि सीएसएस के अंदर बॉक्स मॉडल का कॉन्सेप्ट है क्या। देखो, सीएसएस के अंदर हर चीज़ बॉक्स होती है। जो भी एचटीएमएल से हमने एलिमेंट्स बनाए वो सब एक बॉक्स होते हैं। चाहे हम एक कंटेनर बनाएं, चाहे हम एक डिव बनाएं, चाहे हम एक स्पैन बनाएं, वो सब एक बॉक्स होते हैं हमारे सीएसएस के अंदर। और उस बॉक्स के अंदर कुछ चीज़ें होती हैं जो कि मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। तो कंप्यूटर स्क्रीन में आप लोग अगर देख सकते हैं तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर मैंने CSS Box Model का कॉन्सेप्ट समझाया है। CSS Box Model का मतलब कि आपके कंटेंट के बाहर होती है Padding, उसके बाहर होता है ये बॉर्डर और उसके बाहर होती है Margin, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को आना चाहिए। एक और बात जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ वो ये है कि जैसे मान लो मैंने यहाँ पर एक डिव डॉट बॉक्स बनाया, ठीक है, एक बॉक्स मैंने यहाँ पर बनाया, I am a box लिखूंगा और यहाँ पर आप लोगों को इसका प्रीव्यू अगर दिखाऊँ तो ये I am a box करके बॉक्स मेरा बन के आ गया है। इस बॉक्स के बाहर कुछ Margin और Padding ऑलरेडी है, जो कि आप लोगों को पता चलेगी तब जब मैं इस पर एक बैकग्राउंड डालूंगा। तो मैं सिंपली क्या करूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा डॉट बॉक्स, जिसका मतलब कि क्लास सेलेक्टर, बॉक्स को मैंने सेलेक्ट किया और मैं कहूँगा बैकग्राउंड कलर इसका लेटर से एक्वा, तो इस बॉक्स का बैकग्राउंड कलर एक्वा हो जाएगा। राइट क्लिक करके हम फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर सकते हैं, जिससे कि हमें फॉर्मेटिंग अच्छी मिलेगी। अब आप देखो यहाँ पर इसमें कुछ Margin Padding ऑलरेडी डली हुई है।
मैं क्या करूँगा, एक यूनिवर्सल सेलेक्टर का इस्तेमाल करते हुए, ऐसा होता है ना कि जो हमारा ब्राउज़र होता है ना वो अपनी तरफ से थोड़ी बहुत समझदारी खेलता है। वो कहता है कि यार ये जो डेवलपर है इसके पास तो दिमाग है नहीं, तो मैं अपना थोड़ा दिमाग लगा लूँ, और वो अपना दिमाग लगा के थोड़ी थोड़ी Margin Padding ऐड कर देता है और भी बहुत सारे स्टाइल्स ऐड कर देता है। और इसीलिए हम लोग को कभी कभी सी एस एस को रीसेट करने की ज़रूरत पड़ती है। तो मैंने यहाँ पर देखो स्टार लगाकर एम डैश ज़ीरो लिखा, सॉरी एम कॉलन ज़ीरो लिखा तो Margin ज़ीरो हो गई, पी कॉलन ज़ीरो लिखा तो Padding ज़ीरो हो गई। ये एम एट शॉर्टकट्स थे। और ऐसा करने से क्या होगा, ये पूरा चिपक जाएंगे ऊपर, जैसे कि यहाँ पर स्पेसिंग आ रही थी वो अब नहीं आ रही है। तो एक मैंने I am a box लिखा, तो एक काम करते हैं I am a box लिखते हैं और यहाँ पर मैं डिव डॉट बॉक्स लिखा हूँ और यहाँ पर मैं मल्टीपल क्लासेस ऐड कर सकता हूँ, बॉक्स वन बॉक्स टू करके, ठीक है। तो मैंने एक बॉक्स कर दिया, एक बॉक्स वन कर दिया, ठीक है, और इसमें एक बॉक्स कर दिया, एक बॉक्स टू कर दिया। तो जो भी मैं बॉक्स को सेलेक्ट करके प्रॉपर्टीज़ लगाऊंगा वो इस एलिमेंट पे भी लगेंगी और इसमें भी लगेंगी, क्योंकि देखो एक एलिमेंट को हम मल्टीपल क्लासेस दे सकते हैं। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, एक एलिमेंट को मल्टीपल क्लासेस दी जा सकती हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसको बॉक्स दे दी है और बॉक्स वन दे दी है, इसको बॉक्स दे दी है और बॉक्स टू दे दी है। और मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगा I am another box, ठीक है। ये बॉक्स टू है हमारा, ये बॉक्स वन था, ये हमारा बॉक्स टू है। अब बॉक्स टू के अंदर मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा डॉट बॉक्स टू और डॉट बॉक्स वन। अब आप समझ लो मैंने यहाँ पर क्या किया। देखो एक तो मैं वो प्रॉपर्टी लिखूंगा जो कि मैं दोनों बॉक्सेस को देना चाहता हूँ, या फिर मान लो मेरे पास इस तरह के अगर दस बॉक्सेस हैं तो दस की दस में मैं देना चाहूँगा, वो मैं डॉट बॉक्स करके लिखूंगा। और कुछ प्रॉपर्टीज़ ऐसी होंगी जो कि मैं इंडिविजुअली बॉक्स वन में और बॉक्स टू में देना चाहूँगा, तो मैं क्या करूँगा, बॉक्स वन क्लास इसको दे दूंगा और बॉक्स टू क्लास इसको दे दूंगा। और किसी भी एलिमेंट को एक से ज़्यादा क्लासेस देनी होती है तो स्पेस लगा के देते हैं। क्या हम एक से ज़्यादा आईडीज़ दे सकते हैं किसी भी एलिमेंट को? नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, देखूँ ज़रा अंडरस्टैंडिंग कितनी आई है आपकी। टू वे इंटरेक्शन बना के रखो, नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ क्या हम एक एलिमेंट में एक से ज़्यादा आईडी डाल सकते हैं स्पेसेस देकर। मुझे नीचे बताओ कमेंट सेक्शन में। क्लासेस तो डाल सकते हैं स्पेसेस देकर, ये मैं कंफर्म करता हूँ, आपको बताता हूँ। कमेंट सबका आना चाहिए, मुझे नहीं पता। अब यहाँ पर आप देखो डॉट बॉक्स वन मैंने लिखा, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसमें मान लो मैंने कलर येलो कर दिया, ठीक है, कलर येलो कर दिया। कलर येलो करने से क्या होगा, कलर येलो करने से, और इसका कलर रेड कर दूंगा, जो फॉन्ट कलर होगा वो येलो हो जाएगा और यहाँ पर फॉन्ट कलर रेड हो जाएगा। आप लोग को दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पर फॉन्ट कलर येलो हो गया, यहाँ पर फॉन्ट कलर रेड हो गया। अब बॉक्स मॉडल क्या कहता है, बॉक्स मॉडल ये कहता है कि जो आपके सी एस एस का कंटेंट है वो यहाँ होगा, इसके बाहर Padding होगी, उसके बाहर बॉर्डर होगा और उसके बाहर Margin होगी, ठीक है। और जो टोटल हाइट या विड्थ होगी किसी भी एलिमेंट की वो ये सब जोड़ कर आएगी, इतनी जगह घेरेगा मतलब एलिमेंट। टोटल हाइट और विड्थ का, मैंने हाइट और विड्थ नहीं का याद रखना, टोटल हाइट का मतलब कि जितनी भी ये जगह घेरेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। CSS Box Model के अंदर अभी हमने सिर्फ इतना ही देखा है, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर अलग अलग क्लासेस लगा दी। अब मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा यार ज़रा बॉक्स वन के अंदर थोड़ी सी Padding देता हूँ और मैं टेन पिक्सल की Padding देना चाहता हूँ। तो अगर मैं टेन पिक्सल की Padding दूंगा तो यहाँ पर चारों तरफ से टेन टेन पिक्सल की Padding आ जाएगी। और इसको देखने के लिए आप राइट क्लिक इंस्पेक्ट कर सकते हो। ध्यान से देखना इस बात को, इस बात को ध्यान से देखना आप लोग। आप यहाँ पर देखो कि राइट क्लिक करके मैंने इंस्पेक्ट किया तो यहाँ पर नीचे आपको I hope दिख रहा होगा, मैंने अपना जो थोपड़ा है वो हटा दिया है थोड़ी देर के लिए। I hope कि आपको दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है, बॉक्स और बॉक्स वन, ठीक है। तो यहाँ पर बॉक्स और बॉक्स वन आप लोगों को दिख रहा है। अगर मैं बॉक्स वन पर यहाँ पर होवर करूँगा तो सिर्फ ये एलिमेंट सेलेक्टेड है। देखो ऊपर, ऊपर देखो, ऊपर देखो, ऊपर ये यहाँ पर देखना, ये देखो सेलेक्ट हुआ, और नीचे मैं अगर इस पर ओवर करूँगा तो सिर्फ बॉक्स टू सेलेक्ट हो रहा है। तो बॉक्स वन पर क्लिक करके ये एलिमेंट अभी सेलेक्टेड है, मैं यहाँ पर आ सकता हूँ, ठीक है। ये देखो इसको मैंने ऐसे निकाल लिया। अब यहाँ पर आकर मैं इसके बारे में सब चीज़ें देख सकता हूँ। कलर येलो, मैं चाहूँ तो इस कलर को चेंज कर सकता हूँ टेम्परेरीली, सिर्फ टेम्परेरीली चेंज करूँगा क्योंकि इसका Source Code तो यहाँ पर लिखा है। तो यहाँ पर जो चेंज करूँगा वो परमानेंट होगा, यहाँ पर जो चेंज करूँगा वो टेम्पररी होगा, ठीक है। तो अभी मैं करूँगा नहीं, जस्ट आपको बता रहा हूँ कि यहाँ से मैं टेम्पररी चेंजेस करके प्रीव्यू कर सकता हूँ कि भाई कैसा लगेगा अगर मेरे बॉक्स की ये जो है कलर वाइट हो जाए तो। रीलोड करूंगा अगर इसको तो देखो दोबारा ठीक हो गया ये, और ये बॉक्स को सेलेक्ट करके दोबारा यहाँ पर कंप्यूटेड पे आऊँगा। अब जैसे ही मैं कंप्यूटेड पे आऊँगा ना, देखो मुझे एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, और ये बॉक्स बिल्कुल ऐसा ही बॉक्स है जो कि मैंने CodeWithHarry डॉट कॉम पर दिखाया है, ठीक है। तो इस तरह के बॉक्स से आप लोगों को पता चलेगा कि आपके इस पर्टिकुलर एलिमेंट की, यानी कि बॉक्स वन की जो विड्थ और हाइट है वो कितनी है, इसके बाद इसमें Padding कितनी है, दस की Padding दे रखी है चारों तरफ से मैंने, बॉर्डर है ही नहीं, Margin है ही नहीं, ठीक है। तो कुछ इस तरह से जो है हमने इस एलिमेंट में ये सब चीज़ें दे रखी हैं। चलो इसमें एक बॉर्डर भी डाल देते हैं, ठीक है। तो मैंने अभी तक तो Padding डाली थी सिर्फ दस दस की, बॉक्स वन में कर रहा हूँ काम मैं सिर्फ गाइस, ठीक है, याद रखना सिर्फ बॉक्स वन में मैं काम कर रहा हूँ, ठीक है। मेरा थोड़ा वापस आते हुए अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, Margin डाल दूंगा, और Margin डालूंगा मैं फाइव पिक्सल की, और जैसे ही मैं Margin फाइव पिक्सल की डालूंगा क्या होगा कि ये एलिमेंट के बाहर लगती है, तो एलिमेंट का बैकग्राउंड रिटेन नहीं रहता है, ठीक है। मतलब क्या हुआ इस बात का, इसका मतलब ये हुआ, अब देखो मान लो अगर मैंने आपके ऊपर लगा दिया पिंक कलर, ठीक है, मान लो गुलाल लगा दिया पिंक कलर का, तो आप पिंक हो गए, लेकिन अगर आपके चारों तरफ फेंक दिया पिंक गुलाल या कुछ भी तो थोड़ी ना आपके ऊपर लगेगा। तो ये बहुत ही अजीब सा एग्जाम्पल था, लेकिन मैं आपको बताऊं कि जो कंटेंट है इसके बाहर Padding होती है, ठीक है। तो अगर मैंने Padding दे दी तो जो बैकग्राउंड कलर है वो Padding वाली एरिया में भी आता है, क्योंकि Padding कंटेंट के अंदर से लगती है और Margin जो कंटेंट है उसके बाहर लगती है, जो आपका एलिमेंट है उसके बाहर लगती है। कंटेंट एलिमेंट का अंदर होता है। देखो ये पूरा एलिमेंट है, एलिमेंट का कंटेंट ये है, Padding ये है, Margin ये है। तो जो बैकग्राउंड हमारा कलर है वो Padding वाले एरिया में रहेगा, Margin वाले एरिया में नहीं रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैंने Margin दे दी, तो आप देखो पाँच की Margin आ गई। अब बॉर्डर ऐड करने का तरीका आपको बताता हूँ। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ बॉर्डर, और मैं बॉर्डर के बारे में आप लोगों को आगे बताऊंगा, बट अभी के लिए आप ये समझ लो कि मैं अगर ऐसे लिखता हूँ border two pixel solid blue, तो टू पिक्सल का बॉर्डर यहाँ पर आ गया। और यहाँ पर आप देखो कि टू पिक्सल का बॉर्डर मैंने यहाँ पर दे दिया है, ठीक है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर बॉर्डर जो है वो आ गया है, ठीक है। तो ये बॉर्डर आप लोग को दिखाई पड़ रहा है यहाँ पर, और आप देख सकते हो यहाँ पर ये मेरा कंटेंट है और ये बॉर्डर है। सो यहाँ पर क्या होता है कि हमारी डिस्प्ले में एक डीपीआई फैक्टर होता है, जिसकी वजह से एक्चुअल बॉर्डर जो है यहाँ पर आपको अलग देखने को मिलेगा। But this is pretty much कि आप लोग किस तरह से Margin, बॉर्डर और Padding देख सकते हैं अपने एलिमेंट की रियल टाइम में, ठीक है। तो I hope कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ कि किस तरह से आप लोग का जो एलिमेंट की विड्थ है वो कैलकुलेट होती है, ठीक है। अब मान लो कि मैंने इसकी विड्थ को दे दिया लेट अस से, या फिर मैं इसकी हाइट को देता हूँ लेट अस से इस एलिमेंट की 200 पिक्सल्स, तो मैंने इसकी हाइट को 200 पिक्सल्स दे दिया और इसकी हाइट 200 पिक्सल्स हो गई। अब मैं आपको इंस्पेक्ट करके एक चीज़ दिखाता हूँ और मैं यहाँ पर आप लोगों को कंप्यूटेड वैल्यूज़ पे लेकर जाता हूँ। तो देखो इसकी जो हाइट है वो 200 पिक्सल्स है, ठीक है। और आप देखो जैसे मैंने इस पर रखा कंटेंट पर एरो, तो ये कंटेंट दिखा रहा है, Padding पर रखा Padding दिखा रहा है, बॉर्डर पर रखा बॉर्डर दिखा रहा है, Margin पर रखा तो Margin दिखा रहा है, ठीक है।
अब यहाँ पर आप लोग देखो कि जो एलिमेंट है इसकी एक्चुअल जो हाइट है वो टू सौ, टू हंड्रेड पिक्सल्स है, फिर 10 जुड़ेगी उसमें और 10 नीचे से जुड़ेगी 220 हो जाएगी, फिर इसके बाद बॉर्डर जुड़ेंगे, फिर इसके बाद Margin जुड़ेगी, ठीक है। तो जैसे ये सारी चीज़ें मैं जोड़ूंगा इसमें तो मेरी यहाँ पर ये सारी स्पेस निकल के आएगी। लेकिन एक पर्टिकुलर एलिमेंट की कितनी हाइट है या कितनी विड्थ है, तो टोटल विड्थ और टोटल हाइट इस फॉर्मूले से निकाली जाती है कि हम लोग क्या करते हैं, विड्थ में जोड़ेंगे लेफ्ट और राइट दोनों Padding, लेफ्ट और राइट दोनों बॉर्डर और लेफ्ट और राइट दोनों Margin. ये टोटल विड्थ यानी कि इतनी जगह घेरेगा Margin के साथ एलिमेंट, ठीक है। I hope कि ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ रही होगी। और अगर मैं सिर्फ एलिमेंट की बात करूँ कि यार बॉर्डर तक कितनी स्पेस ये घेर रहा है, तो ये आप ये पूरी चीज़ जोड़ लोगे, ठीक है। बट अब मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर एक सी एस एस प्रॉपर्टी लगा दूँ, जो कि मैं डायरेक्टली यहाँ से लगा सकता हूँ, स्टाइल्स में यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ मैं सी एस एस प्रॉपर्टी कोई भी, मैं आपको दिखाता हूँ ये भी करके। बैकग्राउंड रेड करूँगा तो इसका बैकग्राउंड रेड हो जाएगा टेम्परेरीली अंटिल आई रीलोड, ठीक है। बट मैं यहाँ पर लगाऊंगा अभी, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा बॉक्स साइजिंग और मैं यहाँ पर लिखूंगा बॉर्डर बॉक्स। जैसे मैं यहाँ पर बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स लिखूंगा, आप लोग यहाँ पर देखो कि इसकी जो एक्चुअल विड्थ सॉरी हाइट है वो 176 हो गई। 176.8 इसलिए हो गई क्योंकि 176.8 प्लस 20 कितना होता है 196.8, और उसके बाद जो बॉर्डर है वो जोड़कर टोटल 200 होगी, ठीक है। Margin यहाँ पर हम इंक्लूड नहीं करते हैं क्योंकि Margin जो है वो बाहर होती है, ठीक है। Margin इंक्लूड नहीं होती है जब भी हम एक हाइट सेट करते हैं और यहाँ पर बॉक्स साइजिंग प्रॉपर्टी देते हैं। देखो समझने की कोशिश करना, जब मैं कहता हूँ कि इसकी हाइट 200 है या फिर मैं कहता हूँ विड्थ 200 है, तो विड्थ 200 के साथ अगर मैंने ये नहीं लगाया बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स, ये बात ध्यान से सुनना, देखो ये बात बहुत ध्यान से सुनना, अगर मैंने बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स नहीं लगाया तब क्या होगा, तब एक्चुअल में जो कंटेंट होगा सिर्फ उसी की जो हाइट है, या फिर अगर मैं विड्थ की बात करूँ वो है तो वो 200 होगी। मैं यहाँ पर हाइट के एग्जाम्पल से समझाता हूँ आपको। 200 उसके कंटेंट ही कंटेंट की जो है हाइट हो जाएगी। फिर अगर आप टोटल स्पेस जो घेर रहा है वो उसकी बात करें तो उसमें ऐड हो जाएगी Padding, फिर उसके बाद उसमें बॉर्डर ऐड होंगे ऊपर नीचे दोनों के। लेकिन अगर मैं कहूँ बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स, तो मैं बेसिकली ये कह रहा हूँ कि जो 200 हाइट मैंने बताई है ना, ये बॉर्डर और Padding को इंक्लूड करके है, Margin को नहीं है। लेकिन Margin को नहीं है, ये बॉर्डर और Padding को इंक्लूड करके 200 बता रहा हूँ मैं। बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स जहाँ मैंने कर दिया, इसका मतलब ये हुआ कि जो मेरे एलिमेंट की हाइट है वो जो मैंने यहाँ पर हाइट लिखी हुई है, ये हाइट मेरी बॉर्डर और Padding दोनों को मिला के मैंने लिखी है, यानी कि इन दोनों को मिला के content plus border plus padding मेरी 200 होनी चाहिए। बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स जब मैं कह रहा हूँ तो ये कह रहा हूँ। तो सब लोग मुझे कमेंट में बताओ कि बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स अगर हमने लिखा तो मैं क्या कह रहा हूँ। मैं सी एस एस से ही कह रहा हूँ कि ए सी एस एस देवता, मैं ये जो हाइट तुझे दे रहा हूँ, ये हाइट मैं Padding और बॉर्डर दोनों की मिला के दे रहा हूँ, यानी कि content plus border plus padding जो है वो 200 है। मेरे हाइट का ये मतलब है। तो एक तरह से box sizing border box height की डेफिनेशन को चेंज करता है। पहले हाइट की डेफिनेशन क्या होती है? पहले हाइट की डेफिनेशन ये होती है कि भाई इसमें इंक्लूडेड नहीं होगी Padding, इसमें इंक्लूडेड नहीं होगा बॉर्डर, ये सिर्फ इस एलिमेंट की हाइट होगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, अभी ये 176 है, ये हटा दूंगा अगर यहाँ से, बाय the way मैं यहाँ से भी हटा सकता हूँ temporarily. Box sizing border box को अनचेक कर दूंगा अगर मैं, तो देखो ये 200 हो गई इसकी हाइट।
और इसके बाद इसमें ये जुड़ा, फिर इसके बाद इसमें ये जुड़ा, ठीक है। तो ये दोनों जुड़ने के बाद जो इसकी टोटल हाइट होगी वो होगी 200 प्लस 20, 220 प्लस बॉर्डर्स जितने भी इसके कैलकुलेट हुए हैं वो सम हो गए, ठीक है। बट यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर मैंने कह दिया बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स, तो क्या होता है कि बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स लिखते ही यहाँ पर इसकी जो हाइट है वो कम हो जाएगी 200 से, और इस प्रकार से एडजस्ट हो जाएगी कि Padding और बॉर्डर मिला के वो 200 आएगी, ठीक है। आई होप कि that makes a lot of sense. I hope कि मैंने आप लोगों को समझा दिया। तो यार एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था ये जो कि मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता था, और अब मैं जो कॉन्सेप्ट आपको बताने जा रहा हूँ ना यार, उसमें तो मज़ा आने वाला है, आपको मज़ा ही आ जाएगा, क्योंकि उसमें मैं आप लोगों को बताऊँगा Margin Collapse के बारे में, ठीक है। और ये जो कॉन्सेप्ट है ना ये आप लोगों को ज़रूर आना चाहिए यार। तो आप लोगों को मैं दोबारा से लेके चलता हूँ यहाँ कंप्यूटर स्क्रीन में। ये था हमारा कोड। मैंने यहाँ पर कितनी Margin दी, 5 पिक्सल की Margin दी। मान लो मैं बॉर्डर 2 में भी बिल्कुल एग्जैक्टली यही सब चीज़ें देता हूँ, ठीक है। और Margin को थोड़ा बढ़ा लेते हैं यार, थोड़ा मज़े को अच्छा करने के लिए 25 पिक्सल कर देते हैं Margin, ताकि स्पेसिंग बढ़ जाए। और मान लो मैं सेम टू सेम चीज़ें, बस कलर रेड रखूँगा दूसरे एलिमेंट का, सेम टू सेम चीज़ें, और इसके बॉर्डर को भी ब्लैक कर दूंगा थोड़ा सा अलग लगे ताकि ये, ठीक है। बाकी सब वैल्यू सेम है इस वाले बॉक्स में भी आप देख सकते हो। अब आप मुझे खुद ईमानदारी से बताओ कि इस बॉक्स के चारों तरफ Margin 10 10 10 10, इस बॉक्स के चारों तरफ Margin 10 10 10 10, तो यहाँ पर हमें ये स्पेस इस स्पेस से डबल दिखनी चाहिए थी, नहीं दिखनी चाहिए थी? दोबारा से दिमाग लगाओ अपना और मुझे बताओ कि देखो इसके चारों तरफ, इसकी जो Margin जो कि चारों तरफ होती है, अगर मैं आपको ये एलिमेंट सेलेक्ट करके भी दिखाऊं तो 25 25 25 25 है, सॉरी 10 10 नहीं है, 25 25 है, ठीक है, 25 25 25 25। फिर ये वाला एलिमेंट है, इसके भी चारों तरफ 25 25 25 25, तो ये जो है डिस्टेंस हमारी ये 50 होनी चाहिए थी ना। देखो 25 इतनी है, मेरा एरो देखो आप लोग ऊपर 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 देखो एरो मेरा, और ये भी 25 है, ये भी 25 है, तो ये भी 25 ही दिख रही है मुझे, 50 क्यों नहीं है भाई? ये ऊपर वाले एलिमेंट की भी होनी चाहिए और नीचे वाले एलिमेंट की भी होनी चाहिए ना। यहाँ पर आता है Margin Collapse का कॉन्सेप्ट। क्या है ये Margin Collapse का कॉन्सेप्ट? Margin Collapse का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि अगर दो एलिमेंट्स की Margin ओवरलैप हो रही हैं तो जो भी मैक्सिमम Margin है वो बस एक बार लगेगी। जैसे कि अगर मान लो मैंने इसमें 25 की Margin दी है, इसमें 25 की Margin है, 25 और 25 में से मैक्स कितना है, 25 ही है, दोनों बराबर हैं, तो 25 की Margin एक बार लगेगी बस। अगर मैं इनमें से किसी एक को 35 कर दूं तो 35 इसकी, 25 इसकी, तो 35 लग जाएगी। तो ये डिफरेंस जो है ये 35 होगा बस। तो Margin Collapse कहते हैं इसको। तो अगर मैं आप लोगों को एक अच्छा सा एग्जाम्पल दिखाऊं Margin Collapse का इमेजेस में, आई होप मुझे कोई इमेज मिल जाएगी अच्छी सी जिससे कि मैं Margin Collapse को समझा पाऊँ। तो बेसिकली क्या होता है ना कि देखो अगर मान लो एक बॉक्स ए है मेरे पास, एक बॉक्स बी है, ये इमेज मुझे बहुत सही लग रहा है समझाने के लिए इस कॉन्सेप्ट को। जैसे मान लो मेरे पास एक बॉक्स ए है, एक बॉक्स बी है, बॉक्स ए में मैंने 30 पिक्सल की Margin दी है, बॉक्स बी में 20 पिक्सल की दी है। तो ये ऐसे ना दिखेगी बल्कि ऐसे दिखेगी, क्योंकि इन दोनों में से जो सबसे ज़्यादा है वो स्पेस एक बार लग जाएगी बस दोनों में, दोनों के बीच में, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पर जो है इसकी Margin लगेगी, समझ लो आप लोग, इसे कहते हैं Margin Collapse. सो आई होप कि आप लोग को ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, Margin Collapse क्या होता है, क्या होता है सीएसएस का Box Model, किस तरह से Box Model काम करता है, और मैंने बहुत अच्छी तरह से आप लोगों को समझाने की यहाँ पर कोशिश की है। Margin Collapse का कॉन्सेप्ट एक ऐसा है जो कि बहुत सारे सी एस एस डेवलपर्स को यार परेशान करता है। मैं ऐसे ऐसे लोगों को जानता हूँ जो कि मुझसे कहते हैं कि यार ये, ये क्या सी एस एस ख़राब हो गई है, ये क्या हो गया है, क्यों ये मेरी Margin जो है वो गलत लग रही है। ये सारी चीज़ें आप लोग ना बोलते हुए Margin Collapse के कॉन्सेप्ट को समझो, और Margin Collapse के कॉन्सेप्ट को एक बार आपने समझ लिया तो आप लोग को फिर मज़ा आ जाएगा, फिर आप लोग का डेवलपमेंट इतना स्मूथ होगा। बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स कब लगाना है आपको, और लगाओगे तो क्या होगा, नहीं लगाओगे तो क्या होगा, ये सब आप लोग को देखना है। खासकर जब हम फिग्मा फाइल्स को कन्वर्ट करेंगे H T M L, C S S, JavaScript में, तब आप लोग को ये काम बहुत आने वाला है कि बॉक्स साइजिंग लगाना है या नहीं लगाना है। आई होप कि आप लोग को मज़ा आ रहा है इस कोर्स में, और आई होप कि आप लोग ये सब चीज़ें समझ पा रहे हैं अच्छे से। अगर आप लोगों ने ये Playlist एक्सेस नहीं करी यार अभी तक, तो इसको ज़रूर से एक्सेस कर लेना, और यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। Source Code तो अपडेट मैं करता ही जा रहा हूँ, तो आप लोग को Source Code मिलता जाएगा। आई होप कि आप लोगों को Source Code में भी मज़ा आ रहा है, टाइम टू टाइम अपडेट हो रहा है। तो वीडियो को लाइक करें, Playlist को एक्सेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को शेयर भी करें, और अपने गाँव और ताऊ दोनों की ज़मीन मेरे नाम करते हुए अगले वीडियो में मुझसे मिलने की तैयारी करें। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.